किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों भारत भूगोल से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो वीडियो को जरा सा भी पोज मत कीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, SSC, UPPSC, banking, civil service या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव का, तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं दोस्तों तो डेली करंट अफेयर और जीके के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में बेल आइकन को भी आप प्रेस रखिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जियोग्राफी का पहला मैंने क्वेश्चन लिया है, भारतीय मानक समय की गणना घंटाधर से की जाती है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? मिर्जापुर। मैं क्वेश्चन को एक बार पढ़ के डायरेक्ट इसका आंसर बता रहा हूं दोस्तों। क्वेश्चन को आप लोगों को दो से तीन बार जरूर पढ़ना है और सारे क्वेश्चन को आप लोग प्रॉपर नोट्स बनाइए ताकि एग्जाम के समय आप रिवीजन आसानी से कर सकें। सेकंड क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा गुजरती है? राइट आंसर में किसे टिक मार्क करोगे? मिजोरम को। अगला क्वेश्चन, कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है? देख लीजिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम। अगला क्वेश्चन है, वर्ष के किस दिन पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होती है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? चार जुलाई। अगला क्वेश्चन, कर्क रेखा निम्न में से किस भारतीय राज्य से नहीं गुजरती है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार्क करोगे? महाराष्ट्र को। अगला क्वेश्चन, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, कर्क रेखा निम्नलिखित में किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार्क करोगे? आंध्र प्रदेश को। अगला क्वेश्चन, नहीं गुजरती है, इसका भी आप देख ली-, देख लीजिए दोस्तों, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रहना चाहिए दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, भूकंप तरंगों को एक यंत्र द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? सेमोग्राफ। सेमोग्राफ को आप लोगों को याद रखना है। अगला देखिए, विश्व के किस महाद्वीप में भारत, चीन तथा जापान स्थित है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? एशिया आ जाएगा। विश्व के किस महाद्वीप में भारत, चीन तथा जापान स्थित है? तो एशिया को आप लोग टेक मार्क करोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात कब बराबर होता है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों विषुव का दिन, विषुव का दिन। अगला क्वेश्चन, भारत के उत्तर में स्थित है भूमध्य रेखा। भारत के उत्तर में क्या है? भूमध्य रेखा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन तीस सेल्सियस तीस उत्तर पर भारत को लगभग दो हिस्सों में विभाजित करती है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार्क करोगे? कर्क रेखा को। अगला क्वेश्चन, उत्तरी गोलार्ध के ग्रीष्मकालीन अयनांत किस दिन होता है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? 21 जून आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, डिग्री आकांक्षाएं लगभग कितने किलोमीटर के बराबर होता है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? 111 के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की नोकीय दूरी क्या कहलाता है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अंक्षाय। ऑप्शन को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, टॉपिक ऑफ सेंसर निम्न में से क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? 23% डिग्री उत्तरी आकांक्षाएं रेखा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार्क करोगे? अंडमान और निकोबार। निम्नलिखित में कौन सा द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? अंडमान और निकोबार। तो इसको भी आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक जापानी शब्द है जिसका अर्थ होता है हर्बल वेब? राइट आंसर क्या आ जाएगा? सुनामी। अगला क्वेश्चन, चैनल अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। राइट आंसर क्या आ जाएगा? 10 डिग्री आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक तथ्य भू आकृति नहीं है? राइट आंसर क्या आ जाएगा? हिमोढ़ आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, द्वीप समूह फिजी किस महासागर में स्थित है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? प्रशांत महासागर। अगला क्वेश्चन, एक दिन में दो बार समुद्र के पानी की ललबद्ध वृद्धि और गिरावट को कहा जाता है। इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों ज्वार आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, समुद्र तल पर समान वायु दाब क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? 1013.2 मिलीबार। समुद्र तल का समान वायु दाब क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? 1013.2 मिलीबार। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत को कितने भूकंप क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? 4 भागों में। आई होप दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे आ ही गए हैं दोस्तों तो डेली करंट अफेयर और जीके के लिए सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। प्लीज़ सपोर्ट करिए मेरे चैनल को और सब्सक्राइब कर ही दीजिए। Thank you for watching my video.